भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं चाहती कि पिछड़ों को उसका वाजिब हक मिले, वो सशक्तिकरण का लाभ ले सके। ना जरा कल्पना करिए कि उत्तर प्रदेश में वही भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, फुल फ्लेज गवर्नमेंट है, तो वहाँ उनको पिछड़ों का हित का सवाल क्यों नहीं सामने लाते हैं? बिहार में गठबंधन में थी Bharatiya Janata party, part of the government की भूमिका में थी, नीतीश जी नेतृत्व कर रहे थे और ये पिछड़ों के आरक्षण के सवाल पर ये रूपरेखा तत्कालीन मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी जी के समय में निर्णय लिया गया था। जो फिर सबजुडिस जब मामले हो गए तो राज्य की सरकार ने विड्रॉ कर करके माम फिर चुनाव कराए और आरक्षण मिला पंचायतों में जो हम चाहते थे। भाजपा के लोग यहाँ बताएँ कि उत्तर प्रदेश में किनकी शासन है, कौन लोग बैठे हुए हैं। माननीय मुख्यमंत्री जो बिष्ट साहब वहाँ बैठे हैं, जो जिनके अधीनस्थ ये काम करते हैं लोग, तो जरा उनको बताना चाहिए कि वहाँ पिछड़ों का हक की लड़ाई कौन लड़ेगा। हम तो आवाज उठाएँगे। सर्टेन लोग, पूंजीपति लोग, जो गोडसे को मोहमंडित करने वाले लोग हैं, धार्मिक उन्माद का रास्ता अख्तियार कर करके इनको शिक्षा जगत से ही बाहर करो, इनकी राजनीतिक हिस्सेदारी से ही बाहर करो। ये आरएसएस का एजेंडा है। इसके कई फ्रंट है, दुर्गा वाहिनी है, विश्व हिंदू परिषद है, आरएसएस है, कई ऐसे इनके फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन हैं जो काम करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए।
उत्तर प्रदेश नगर निगम की चुनाव होने जा रही है, उससे पहले हाईकोर्ट का यह फैसला आया है कि यहाँ ओबीसी आरक्षण को खत्म करके चुनाव कराया जाए। इससे पहले बिहार में भी नगर निगम चुनाव से पहले ये कहा गया कोर्ट के द्वारा कि यहाँ पर भी ई ईबीसी आरक्षण को खत्म करो या फिर थ्री ट्रायल कराओ, सर्वे कराओ कि कौन पिछड़ा है नहीं पिछड़ा है। इसको लेकर के राजनीति गर्म थी। बीजेपी वाले कह रहे थे कि हम ओबीसी के हितैषी हैं, महागठबंधन कर रही थी कि हमने ओबीसी को आरक्षण लागू कराया। लेकिन अब उत्तर प्रदेश में जब ये मामला सामने आ गया है कि ओबीसी आरक्षण खत्म करके चुनाव करने की बात आ रही है, बात करेंगे हमारे साथ राजद प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव जी हैं। सर, बिहार में हुआ तो बीजेपी वाले कह रहे थे कि हम तो हितैषी हैं, अब उत्तर प्रदेश में भी खत्म कर दिया गया।
भारतीय जनता पार्टी कभी पिछड़ा तो पिछड़े का समर्थक नहीं रही है। बिहार में गठबंधन में थी Bharatiya Janata party, part of the government की भूमिका में थी, नीतीश जी नेतृत्व कर रहे थे और ये पिछड़ों के आरक्षण के सवाल पर ये रूपरेखा तत्कालीन मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी जी के समय में निर्णय लिया गया था। जो फिर सबजुडिस जब मामले हो गए तो राज्य की सरकार ने विड्रॉ कर करके माम फिर चुनाव कराए और आरक्षण मिला पंचायतों में जो हम चाहते थे। भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं चाहती कि पिछड़ों को उसका वाजिब हक मिले, वो सशक्तिकरण का लाभ ले सके, इसके खिलाफ रहती है भाजपा। वरना जरा कल्पना करिए कि उत्तर प्रदेश में वही भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, फुल फ्लेज गवर्नमेंट है, तो वहाँ उनको पिछड़ों का हित का सवाल क्यों नहीं सामने लाते हैं? वहाँ जनरल चुनाव कराने के लिए तैयार हो चुके हैं।
अब बिहार के अंदर में हम लोगों ने ठाना कि नहीं, चाहे जो भी हो, हमें जहाँ भी जाना पड़ेगा, हम उनके अधिकार के साथ किसी भी तरह का कोई खिलवाड़ होने नहीं देंगे। और आज बिहार के अंदर में जो देख रहे हैं नगर निकायों में चुनाव जो हो रहे हैं, उसमें पूरी तरह से पिछड़ा पिछड़ा के आरक्षण को, उसके रोस्टर को लागू किया गया है। लेकिन भाजपा वहाँ, भाजपा के लोग यहाँ बताएँ कि उत्तर प्रदेश में किन की शासन है, कौन लोग बैठे हुए हैं। माननीय मुख्यमंत्री जो बिष्ट साहब वहाँ बैठे हैं, जो जिनके अधीनस्थ ये काम करते हैं लोग, तो जरा उनको बताना चाहिए कि वहाँ पिछड़ों का हक की लड़ाई कौन लड़ेगा। हम तो आवाज उठाएँगे और जवाब भी देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में जनरल कर देंगे चुनाव तो वो आग की लपटें और जगहों पे नहीं पहुंचेगी, पहुंचेगी। और
आखिर किनको दिक्कत है ओबीसी आरक्षण, ईबीसी आरक्षण से? आखिर बार बार इसको खत्म करने की क्यों प्रयास की जा रही है?
देखिए, संघ का सीधा फंडा साफ है। संघ चाहता है इस देश के अंदर में पिछड़ा अति पिछड़ा दलित महादलित का हक समाप्त हो, औरतों का हक समाप्त हो, महिलाओं का हक समाप्त हो। सर्टेन लोग, पूंजीपति लोग, जो गोडसे को मोहमंडित करने वाले लोग हैं, धार्मिक उन्माद का रास्ता अख्तियार कर करके इनको शिक्षा जगत से ही बाहर करो, इनकी राजनीतिक हिस्सेदारी से ही बाहर करो। ये आरएसएस का एजेंडा है। और
बीजेपी की सरकार है, आरएसएस से क्या मतलब है?
आरएसएस के ही एजेंडे को भारतीय जनता पार्टी लागू करती है और आरएसएस से अलग हट करके भाजपा कुछ दूसरी पार्टी नहीं हो सकती है। इसके कई फ्रंट है, दुर्गा वाहिनी है, विश्व हिंदू परिषद है, आरएसएस है, कई ऐसे इनके फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन हैं जो काम करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए। तो निश्चित तौर पर ये सारी संगठनें जिनका एक दिन का भी योगदान देश की आज़ादी में नहीं है, वो लोग तो देश के उन जो खास करके वंचित हैं शिक्षा से, शिक्षा से, चिकित्सा से, रोजी से, रोजगार से, जो अंतिम पंक्ति के लोग हैं, उनके खिलाफ लगातार वो काम करते हैं। उनका मैनिफेस्टो पढ़ के देख लीजिए, उनके सारे चीज़ों को देख लीजिए, वो किसके हिमायती हैं। आज भी देश के अंदर में ना गरीबी का सवाल है ना अमीरी का सवाल है। दो व्यक्ति इस देश को बेच रहा है, दो व्यक्ति खरीद रहा है। न सरकार ये अमीर परस्त है, न सरकार गरीब परस्त है।
आरक्षण कैसे बचाइएगा आप लोग? जो गरीबों को आरक्षण मिला, पिछड़ों को आरक्षण मिला, जो लोग लंबे समय से राजनीतिक में नहीं थे, न्यायपालिका में नहीं थे, कहीं नहीं थे, उनको आप लोग कैसे बचाइएगा? लगातार आरक्षण पे हमला हो रहा है।
आरक्षण को किसी भी कीमत पर हम समाप्त होने नहीं देंगे, चाहे जो भी संघर्ष करना पड़े आरक्षण बचाने के लिए। उस पर हमारा संवैधानिक हमारा अधिकार है, उस अधिकार के साथ कोई खिलवाड़ करे, हम तो कॉलेजियम सिस्टम के खिलाफ हैं। इस देश के अंदर से कॉलेजियम सिस्टम समाप्त होनी चाहिए। ये चार सौ परिवार है का देश के अंदर में जो जज बन जाते हैं, ये भी समाप्त होनी चाहिए। और आरक्षण के साथ खिलवाड़ कौन कर रहा है? ये जो लोग बैठे हुए चार सौ परिवार वाले लोग देश के न्यायालय में, यही लोग समाप्त करने के लिए साजिश रखते हैं आरएसएस से मिलकर करके, उनके हिडन एजेंडे को लागू करने के लिए निरंतर काम कर रहे हैं। तो समझना पड़ेगा सब पिछड़ा पिछड़ा दलित महादलित को।
आप कह रहे हैं ये सारा खेल न्यायपालिका से हो रहा है।
हम तो देख रहे हैं ना, कॉलेजियम सिस्टम जब तक समाप्त नहीं होगा, जब तक पिछड़ों का प्रतिनिधित्व, अत्यंत पिछड़ों का प्रतिनिधित्व, दलित का प्रतिनिधित्व, औरत का प्रतिनिधित्व वहां नहीं पहुंचेगा तो उसकी हिफाजत कौन करेगा, रक्षा का? अब जरा देखिए ना कि जब हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, ना हम अगड़े के खिलाफ हैं, हम तो बाजी हक के, चाहे वो अगड़ा के जाति के लोग अभी अगर कमजोर है तो उसको भी सशक्त करिए। अब देखिए क्या ईडब्ल्यूएस के मामले में किस तरह से तुरंत निर्णय हुए। जरा देखिए पिछड़ा के पिछड़ा के बारे में क्या हो रहा है देश के अंदर में, कौन चुप बैठेगा? ये सारी चीजों को देखा जा रहा है, सब लोग देख रहा है, देश की जनता। ये उन्माद का रास्ता देश को स्वीकार नहीं है। धार्मिक उन्माद के सहारे, भाषाई आतंक के सहारे अगर आप रास्ता तैयार करना चाहते हैं, देश को उधर ले जाइएगा, देश की जनता उसे स्वीकार नहीं करेगी। और उत्तर प्रदेश की लड़ाई हम लड़ते रहेंगे, क्योंकि वहां पिछड़ों के हकों के साथ खिलवाड़ हो रही है।
बिहार में बहुजनों की सरकार है, क्या छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से आरक्षण की दायरा बढ़ाई गई, 1920 की खतियान खतियान लागू कर दिया गया झारखंड में, यहाँ भी आप लोग आरक्षण को बढ़ाएंगे? क्योंकि जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, लोगों की मांग रही है कि आरक्षण जो मिलता है सत्ताईस परसेंट बढ़ा दिया जाए।
मैं निश्चित तौर पर इसका पक्षकार हूं और हमारी सरकार इन बातों के लिए कृत संकल्पित है कि जो जिसका वाजिब हक उस दिशा में मैंने काम करना शुरू किया, हमारी सरकार भी काम करना शुरू कर दिया है। ये जाति आधारित जनगणना क्या है, कौन सा मैकेनिज्म है जिसके आधार पर ये आप समझ सकते हैं कि वो वर्ग, वो जाति, वो धर्म के लोग आर्थिक रूप से, शैक्षणिक रूप से, सामाजिक रूप से अंतिम पंक्ति में है? कोई तो देश में ऐसा मैकेनिज्म, किस किस आधार पर भारत की सरकार किसी को आरक्षण दे देती है, जरा आंकड़ा तो बताए। शैक्षणिक, आर्थिक, सामाजिक स्थितियां जब जानते हो तो जाति बताओ ना। तो जिस जाति में, जिस वर्ग में, जिस धर्म में, जहां जहां जिनकी हालत चिंताजनक है आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक रूप से, उसको तो मुख्य धारा में लाना पड़ेगा। तो जो हम 2023 में जो मूर्त रूप देंगे जाति जनगणना को, उसके आधार पर योजना का आकार भी तय करेंगे और आरक्षण का दायरा ही बढ़ाएंगे।
चलिए, हमारे साथ राजद प्रवक्ता शक्ति यादव थे। इनका साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी आरएसएस के एजेंडे पर काम करती है, जो उधर से हिदायत मिलता है उसी पर काम करती है और न्यायपालिका में जो लोग बैठे हैं उसी के जो मैनिफेस्टो है उसी को लागू कराना चाहते हैं। कोलेजियम सिस्टम सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से लगातार आरक्षण को खत्म करने की प्रयास की जा रही है। आपका क्या मानना है प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फेसबुक देखते हैं वीडियो को शेयर कीजिए, यूट्यूब देखते हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।